हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB technician new vacancy 2024, कुल पद 4000 प्लस, यानी ये भी कह सकते हैं ऊँट के मुंह में जीरा, बिल्कुल एएलपी के ही तरह। ठीक है, पीसीएम वालों के लिए अब जब इतने कम पद है तो सवाल ये उठता है पीसीएम वालों के लिए कितने पद हैं, पद हैं भी कि नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि एक वैकेंसी आने वाली है तो उसका मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगा, तो वही वीडियो मैं लेकर के आया हूं। तो फ्रेंड्स, जो आपकी टेक्नीशियन की वैकेंसी आ रही है इसमें भी बहुत ज़्यादा पद आपके नहीं रहने वाले हैं। इसका रीज़न मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जैसे जैसे वैकेंसी रिपोर्ट होता है वैसे वैसे उसमें ऐड होते जाता है, कहीं भी ये सिंपल सी बात होता है। और इसीलिए हर एक नोटिफिकेशन में लिखा रहता है कि वैकेंसी जो है इंक्रीज़ भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कुछ डिपार्टमेंट से या कुछ जोन जो अपने वैकेंसी वापस मांग लेते हैं तो फिर उतनी वैकेंसी डिक्रीज़ कर दी जाती है। ठीक, तो यहाँ भी ऐसा ही कुछ है। अब आप सोचिए टेक्नीशियन में इतने सारे ट्रेड होते हैं, ठीक है, तो जब इतने सारे ट्रेड होंगे तो किसको किसको कितना वैकेंसी मिलेगा, यानी 4000 वैकेंसी, यानी एक जोन में लगभग सौ डेढ़ सौ वैकेंसी आएगी टोटल। उसी में आपके 10-12 ट्रेड रख लो, उसी में पीसीएम वाले अलग से रख लो, तो फिर कहाँ से वैकेंसी आएगी? क्यों आप लोग दे रहे हो वैकेंसी? दो ही मतलब, अगर इतना ही वैकेंसी आपको देना है तो आप क्यों दे रहे हो, मत दो, इससे अच्छा कोई वैकेंसी ना दो। मेरे कहने का तो मतलब यही है, मैं यही कहना चाहूँगा, क्योंकि 4000 में जब आप ट्रेड वाइज बांटोगे, जोन वाइज बांटोगे, तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा। एक जोन में 100 वैकेंसी, उसमें अगर आप 5 ही ट्रेड मान लो और एवरेज मान लो 20 मतलब पोस्ट एक ट्रेड का, तो फिर इस वैकेंसी का मतलब क्या है, आप खुद बताओ। और फीस आप लोग लेते हो 500, अगर कोई प्रेजेंट होता है तो फिर आप 110 काट के 390 वापस करते हो, 10 रुपये बैंक चार्ज के नाम पे। अगर कोई प्रेजेंट नहीं होता तो पूरा आप फीस आप रख लेते हो। तो मतलब ये बहुत गलत चीज़ हो रहा है इस समय रेलवे में, जिसका पुरजोर विरोध होना चाहिए फ्रेंड्स, मैं हमेशा कहता हूँ। बट विरोध अगर आप सही डायरेक्शन में करेंगे तो उसका आपको रिजल्ट भी देखने को मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है, पिछले बार भी जब वैकेंसी में प्रॉब्लम्स हुए थे, जैसे 2018 में ग्रुप डी वैकेंसी में क्या हुआ था, ये लोग आईटीआई लगा दिए थे बिना बताए, तो फिर वहाँ प्रोटेस्ट वगैरह हुआ, ट्रेन वगैरह रोका गया, तो उसको हटाया गया। फिर बोला गया नेक्स्ट टाइम से ऐसा नहीं होगा, मतलब आपको आईटीआई करना ही पड़ेगा। फिर 19 में भी यही चीज़ हुआ, फिर 19 में प्रोटेस्ट हुआ, ट्रेन रोका गया, तो फिर क्या हुआ वहाँ पे आ, फिर से आईटीआई हटा दिया गया। और फिर उसके बाद कई बार नोटिस निकाल के आपको अलर्ट किया गया कि आगे कोई भी ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी तो आईटीआई अब रहेगी ही रहेगी, बिना आईटीआई के आप ग्रुप डी में नहीं आ सकते हैं। यानी कहने का मतलब है रेलवे पूरी तरीके से टेक्निकल हो चुका है, मात्र टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो है नॉन टेक्निकल जॉब बचे हैं कह सकते हैं, क्योंकि ग्रुप डी में भी कुछ डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पे मतलब कि बिना आईटीआई का एंट्री हो सकता है। जैसे इंजीनियरिंग में नहीं हो सकता है आपका, मैकेनिकल में नहीं हो सकता है, एसएनटी में नहीं हो सकता है। तो ऐसे बहुत से डिपार्टमेंट जहाँ पे आपको केवल वही लेना ही लेना है, टेक्निकल ही लेना है, केवल आईटीआई ही लेना है। तो ऐसे ही अब यहाँ पे आप टेक्नीशियन में भी देख रहे हैं क्या हो रहा है। टोटल पोस्ट 4000, ठीक, इतने जोन तो यहाँ पे पीसीएम के लिए मुझे नहीं लगता है फ्रेंड्स कि कोई वैकेंसी इस बार आने वाली है। इसके लिए भी आप लोग को आवाज़ उठाना चाहिए, ठीक है, इसके लिए भी आपको प्रोटेस्ट करना चाहिए, लेकिन प्रोटेस्ट लिमिटेड वे में होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल वे में होना चाहिए, ऐसा ना हो जिससे गवर्नमेंट का कोई नुकसान हो। गवर्नमेंट का नुकसान यानी कि आपका नुकसान, क्योंकि गवर्नमेंट आपकी होती है, ठीक है। सरकारी संपत्ति क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो पब्लिक की होती है ना, पब्लिक उसमें चलती है ट्रेन वगैरह पे। तो आप ऐसा कुछ मत करना जो बिल्कुल गलत हो, ठीक है। मैं आपके प्रोटेस्ट के खिलाफ नहीं हूँ, कुछ लोग कमेंट करें मैं प्रोटेस्ट के खिलाफ, प्रोटेस्ट के खिलाफ नहीं हूँ, मैं ही प्रोटेस्ट की बात कर रहा था कि प्रोटेस्ट आप लोग करो, ये ट्विटर से तो कुछ नहीं होगा ना, आज तक कभी हुआ है ना कभी कुछ होगा। क्या किया जाएगा, आपके हैशटैग को ब्लॉक कर दिया जाएगा और उसको अनट्रेंडिंग कर दिया जाएगा, नीचे कर दिया जाएगा एकदम। तो ट्विटर से तो कभी कुछ नहीं होगा, ट्रेंड भी कर जाएगा तो भी कोई इसका रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, मैं हमेशा यही कहता हूँ। बट फिजिकल प्रोटेस्ट आप करो और अच्छे से करो, भारी संख्या में करो, ताकि गवर्नमेंट को दिखे, रेलवे को दिखे कि हाँ इलेक्शन का टाइम आया हुआ है और देश का युवा जो है मेरे खिलाफ है, एकदम उतर गया है ट्रैक पे, सड़कों पे उतर गया है। तो ये चीज़ आप कर सकते हो, बट मैंने फिर वही कहा, किसी का नुकसान नहीं होना चाहिए। आप ऐसा करो कि सब कुछ सही से चलता रहे। प्रोटेस्ट का मतलब ये होता है, प्रोटेस्ट का मतलब ये नहीं होता है कि आप आग लगाओ और सब करो, मारो पीटो, ये सब नहीं करना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे तो मुझे पीसीएम वालों के लिए उम्मीद नहीं दिख रहा है कि कोई वैकेंसी आने वाली है टेक्नीशियन में, जो अलग से ये लोग देने की बात कर रहे हैं, ठीक है। पहले इंक्लूड करने की बात चल रही थी, लेकिन अब खबर ये मिल रहा है कि लोग अलग से वैकेंसी निकालेंगे, क्योंकि वैकेंसी आगे पीछे हो जा रही हैं, थोड़ा सिलेबस और पैटर्न में थोड़ा चेंजेस भी आए हैं, इस वजह से सब कुछ ही अलग हो गया है। तो टेक्नीशियन की वैकेंसी ये लोग अलग से निकालने वाले हैं। अब फिर वही बात है, अगर एक बार टेक्नीशियन की वैकेंसी निकालेंगे फिर कौन-कौन सी वैकेंसी आ पाएंगी, तो मैं आपको पहले भी कंफर्म कर चुका हूँ कि अभी ग्रुप डी की वैकेंसी नहीं आने वाली है, अभी एनटीपीसी की वैकेंसी नहीं आने वाली है, अभी जो वैकेंसी है केवल आरपीएफ की है और आपकी जेई की है, और एक टेक्नीशियन अलग से लाती थी। ये तीन वैकेंसी जो है आ सकते हैं, और जो भी वैकेंसी आनी होगी वही फरवरी तक चांस दिख रहा है मैक्सिमम, क्योंकि फरवरी के बाद आपका आचार संहिता लग जाएगा, आदर्श आचार संहिता, क्योंकि इलेक्शन के डेट घोषित हो जाएंगे और फिर अप्रैल में आपका इलेक्शन होगा। फिर इलेक्शन के बाद की कोई गारंटी नहीं होती है कि कौन सी वैकेंसी कब आएगी और कब नहीं आएगी, ठीक है। ये आप पिछले, आ, लगभग दस साल से देख रहे हैं, जो भी हो रहा है मतलब इलेक्शन के ही टाइम हो रहा है, ठीक है। इलेक्शन से पहले कुछ नहीं होगा, क्योंकि लगभग 2014 तक लगातार रेलवे की वैकेंसी आती थी, लेकिन 14 के बाद से क्या हुआ, डायरेक्ट वैकेंसी फिर आई 18 में, ठीक है, 14 के 13 में आई थी लास्ट टाइम, और फिर 18 में वैकेंसी आई, फिर 18 के बाद 19 में आई, क्योंकि 19 में इलेक्शन था इसलिए दो वैकेंसी लगातार दिया गया। अब फिर 19 के बाद पूरा सूखा पड़ गया, अब 24 में आया है तो एएलपी का वैकेंसी आया मात्र पाँच हज़ार छः सौ छियानवे, फिर उसके बाद टेक्नीशियन की पॉसिबिलिटी बन रही है, जेई की पॉसिबिलिटी बन रही है, और आपका या ये आरपीएफ पॉसिबिलिटी बन रही है। इतने में ही क्या हो जाएगा आपका, फिर से नया इलेक्शन आ जाएगा, फिर आचार संहिता लग जाएगा, फिर इलेक्शन के बाद का कोई कुछ कह ही नहीं सकता है कोई वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। और वैसे इस बार टीटी की वैकेंसी की भी चर्चा है, तो टीटी की वैकेंसी अगर आती है तो बहुत अच्छी बात है। वैसे ओपन वैकेंसी उसकी बहुत कम आती है, एक बार आई थी दो हज़ार बारह में मेरे ख्याल से, ठीक है, तब मैं देखा था टीटी कोई ओपन वैकेंसी आई थी ओपन मार्केट में। तो हो सकता है इस बार ओपन वैकेंसी आ जाए, क्योंकि सब कुछ ऐतिहासिक ही हो रहा है रेलवे में, इतने कम पद पे कभी वैकेंसी आई नहीं थी, आ ही गई इस बार। और टीटी की ओपन वैकेंसी जल्दी आती नहीं है, दो हज़ार बारह में आई थी, तो हो सकता है फिर से इस बार ओपन वैकेंसी आ जाए। मतलब यही दो तीन वैकेंसी हैं जो इलेक्शन से पहले देखने को मिल सकते हैं, बट इनकी भी कोई गारंटी नहीं, क्योंकि माहौल ऐसा बन चुका है रेलवे में कि वो लोग वैकेंसी देना ही नहीं चाहते हैं। ठीक है, आप देख रहे हैं हर महीने इतने लोग रिटायर होते हैं, उसके बावजूद जो ये लोग नहीं वैकेंसी दे रहे हैं, तो इसके लिए तो आपको आगे आना ही होगा, इसका पुरजोर विरोध करना ही होगा। ऐसे ट्वीट ट्वीट करने से तो काम नहीं चलेगा। ट्वीट ट्वीट एक खेल खेल रहे हैं आप लोग, बाकी कुछ नहीं कर रहे हैं। और दोस्त जिनके बहकावे पर आ रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं, जो लोग हैशटैग वगैरह लॉन्च कर रहे हैं आप लोगों के लिए, वो केवल आपको मूर्ख बना रहे हैं, केवल अपनी फॉलोइंग बढ़ा रहे हैं, बाकी और कुछ नहीं कर रहे हैं। ठीक है, मैं आपसे यही कहूँगा, कड़वी बात है पर सच यही है कि ट्वीट से न कभी कुछ हुआ है न कभी कुछ होगा। आप लोग को जो भी करना है फिजिकली करो, मैं बार बार कह रहा हूँ, आप मिनिस्ट्री में जाओ, आप आरआरसीबी में जाओ, दिल्ली जाओ, दिल्ली में हर एक डिपार्टमेंट में जाओ, क्योंकि जो भी डील होना है दिल्ली से ही होगा। आरआरबी पटना से तो कुछ नहीं होगा, जिसके नाम पे आपके साथ धोखा किया गया, अफवाह फैलाया गया कि लोग मिलने गए थे, ठीक है, वहाँ से तो कुछ हो ही नहीं सकता अगर ये लोग मिल भी लेते तो भी, जबकि संडे था उस दिन, आप समझ ही रहे हैं, संडे को आरआरबी वैसे भी ऑफ रहता है, कोई आरआरबी ओपन नहीं रहता, सैटरडे संडे दो दिन ऑफ रहता है, और मंडे को भी ढाई बजे तक तो हॉलीडे ही था सेंट्रल गवर्नमेंट में, पूरे रेलवे में भी हॉलीडे था। तो इस वजह से मैं आपसे कहूँगा जो भी करना फिजिकल करो, और ये वैकेंसी जो आने वाली इसको भी बढ़वा दो आने से पहले ही, ताकि इसमें भी ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम ना हो, जैसे एएलपी में प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि इतने कम पोस्ट आए हैं और फिर उसमें भी इतने कम पोस्ट आ जाएंगे तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा, कैंडिडेट्स कहीं के नहीं रहेंगे, बेरोजगारी हुआ कहीं के नहीं रहेंगे। तो आप लोग इसके आने से पहले ही विरोध करना शुरू कर दो कि वैकेंसी तो पहले से ही बढ़ा करके दो, क्योंकि बात की क्या गारंटी आप लोग कितना बढ़ाओगे, सौ दो सौ बढ़ा दो, हज़ार किलो बढ़ा दो, उससे काम नहीं चलने वाला है। वैकेंसी जो होनी चाहिए कम से कम जो है एएलपी और टेक्नीशियन के मिला के लगभग लगभग तीस पैंतीस हज़ार तो होनी ही चाहिए। अब कुछ लोग सत्तर हज़ार डिमांड कर रहे हैं, वो गलत है, मैं उतना नहीं कह सकता हूँ, मैं भी रेलवे कंडीशन को समझ रहा हूँ, ठीक है। सत्तर नहीं तीस पैंतीस तो दोनों का मिला के होना ही चाहिए, और कुछ पोस्ट मतलब पीसीएम वालों के लिए भी होना चाहिए, जैसा कि हमेशा होता है, हर वैकेंसी में हुआ है, तो इस बार भी होना ही चाहिए, क्योंकि जिन्होंने टेक्निकल डिग्री नहीं ली वो कहाँ जाएंगे आखिर। एक रेलवे ही तो सबसे बड़ा नियोक्ता माना जाता है, सबसे बड़ा नौकरी देने वाला, वो अगर वही नहीं देगा फिर कौन देगा नौकरी। इस वजह से इसके खिलाफ आप लोग पुरजोर आवाज़ उठाइए, पुरजोर विरोध करिए, प्रोटेस्ट करिए, ट्रेन जो रोकना रोकिए, बट सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल वे में करिए, ऐसा मत करिए जिससे आपका नुकसान हो, आपका कैरियर खत्म हो जाए, क्योंकि मैं आपकी भलाई के लिए ही बोल रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।